आज बनने जा रहा है चिली बीफ इस्टिर फ्राइ पास्ता साथ ही हम इसमें एड़ करेंगे लहसन ऑईल तो थोड़ा सा एड़ कर देते हैं इसमें ऑईल यह हमने इसमें ऑईल शामिल कर दिया सुवया सॉस यह चला गिया इसमें सुवया सॉस सिर्का एड़ कर देते हैं और साथ ही हमने शामिल कर देना है चिली सॉस, ये तमाम चीजें हमने इसमें ये एट कर दी और इसमें शामिल कर देंगे right salt, जो के low sodium salt है और आपको वजन कम करने में भी help देता है, और वो इस तरह से, कि जब भी हम नमक का ज्यादा इस्तमाल करते हैं ज्यादा सूडियम का इस्तमाल करते हैं तो हमारी बाड़ी जो है वो पानी को स्टोर करना शुरू कर देती है और जाहर सी बात है जब पानी को स्टोर करेगी एक्स्रा तो हम बलकी दिखेंगे हम बलकी हो जाएंगे तो आपक ताकि आप मोटापे से महफूज रह सकें, आप बलड प्रिशर से महफूज रह सकें और इसके साथ-साथ-केल्शियम की कमी से भी आप महफूज रह सकेंगे तो चलें, यहाँ पर अब मैं एट करने जा रही हैं, यह जो बीफ की, इस ट्रिप्स हमने कट कर नी है यह इसमें शामल कर देते हैं सिर्फ लहसन है जो मैंने इसमें और एड़ करना है और अगर अभी ब्रेक का टाइम है तो हम ब्रेक ले सकते हैं ताके मैं चॉपिंग बोर्ड भी चेंज करूँ और फिर हमने उसमें लहसन को अच्छा सा चॉप करके वो इसमें शामल करें कर लेंगे गोश्ट को कुक कर लेंगे उसके बाद हमने ऑईल गरम करना है वेजटेबल्स को थोड़ा सा स्टर फ्राइब करेंगे और उसके बाद हमने उसको बीफ इस्टर फ्राइब बीफ के साथ उबले हुए नूडल्स के साथ हमने उसको सर्फ कर देना है चाहें तो त तो माम अपने सॉसिस के साथ, थोड़ा सा मैं इसको कवर भी कर देती हूं ताकि यह थोड़ा सा को खोना भी शुरू हो जाए, अच्छा वेजटेबल्स को भी हमने स्क्रिफ राइ कर और अगर आप इसको और कम स्पाइसी करना चाहते हैं, तो आप इसको सीडलेस करके अट कर दें, और भी हरी मिर्चों की तेजी जो है, वो कम हो जाती है, थोड़ा सा स्टिर फ्राइ करतें, उसके बाद यह जो मेरे पास चिली गार्लिक सॉस है, यह मैं इसमें शामिल कर दूँगी, नमक एड़ कर देते हैं, इसमें राइट सॉल्ट, राइट सॉल्ट जो के वेट क कंट्रोल करता है, वो तमाम लोग जो लूज करना चाहते हैं, जो मेंटेन रखना चाहते हैं, वो तमाम लोग इस नमक का इस्तमाल कर सकते हैं, ब्लड प्रेशर से अगर आप बचना चाहते हैं, और इसके साथ-साथ, अगर आप चाहते हैं के कैल्शियम की कमी से बचें, त और हमने कुछ भी नहीं करना है यह अच्छा सा रेडी हो जाएगा पॉरा सा गार्लिक एट कर देते हैं उससे इसका फ्लेवर जो है वह अच्छा सा जबर दसा हो जाएगा कि किसी काली मिर्च की जरूरत नहीं है क्योंके आल रेडी हमने इसमें धेर सारी जो हरी मिर्चें शा सास भी जाएगा तो इसमें आपने काली मिर्चों का इस्तमाल नहीं करना है जो भी तेजी आएगी वो हम हरी मिर्चों से लेकर आएगे